उलेक्स पर कार बाइक मोबाइल फोन इत्यादी समान की फोटो अपलोड कर बेचने के लिए विभिन ग्रहकों से पेटियम के माध्यम से नगदी ठगी करने की वारदात को अंजाम देने वाले अंतराजिय राजस्थानी गिरों के तीन सदस्यों को पानीपत पुलिस ने काब दिवस CIA2 में प्रेस वारता कर बताया कि पुलिस इंस्पेक्टर दिपक कुमार के नित्रित्तो वाली CIA2 टीम ने OLX पर कार बाइक मोबाइल फोन इत्यादी समान की फोटो अपलोड कर बेचने के लिए विभिन ग्रहकों से पेटियम के माध्यम से नगदी ठगी करने की वार पेटियम के माध्यम से पहले पेटियम खाते में 65,000 रुपे डलवाए इसके पस्चात यूवक कई दिनों तक कार देने की बहाने बाजी करता रहा और बाद में उसका फोन भी बंद आने लगा जो उसके साथ धोखा दड़ी की गई है मंजीत की शिकायत पर आरोपियों के खिलाफ थाना माडर टाउन में भारते दंड सहिता की धारा 406, 420, 467, 468, 471 वा 120 बी के तहत मुकदमा नंबर 305 बटा 19 दर्ज कर कानूनी कारेवाही अमल में लाई गई पुलिस पूझताच में आरोपियों ने बताये कि उनके साथी जफार और जफरुदीन फरजी आईडी से मुबाइल नंबरों से पेटियम आकाउंट बनाकर उन्हें उपलब्द करवाते थे और योजना के अनुसार OLX पर विभिन सामानों तथा वाहनों की फोटो डाल कर फोजी मुबाइल नंबरों से बने फरजी पेटियम आकाउंट में नगदी मंगवाकर ठगी की वारदात को अन्जाम दिया जाता था गिरफतार आरोपियों से फोजियों की वरदी तीन कैंटिन कार्ड दो आधार कार्ड तीन मुबाइल फोन तथा 35,000 की नगदी बरामत की गई है चोबीस अपचीस अपरेल को हमारे मारल टाउन ठाना में के अफ़ए अरजज हुई थी उसमें लगाया था कि उसने कोई गाड़ी उसको खरीदी थी कंप्लेनेंट को और उसने वेलेक्स पर कोई एट देखा मारूतिकार का और उसमें जो नंबर दिया हुआ था उस उसने फिर उसे बात कि उस नंबर पर उस जो सामने नंबर वाला था उसने उसे बात कि और उसने बातों में लेकर उसको अपनी गाड़ी की तारीफ करके अपनी बातों में लेकर एक फरजी उसको पे टीम का नंबर दे दिया और उसमें 65,000 उपर उसके उसे जमा करबा गये लेकिन जो उसको समय और जगह दे गई थी, महाँ पर ना गाड़ी मिली ना उसके कोई पैसे वापस मिली, तो यह F.I.R. हमने दर्ज की थी मारल काउन ठाने में, तो उसकी उसमें सफलता हमारी सिया, यह 2 की टीम ने प्राफ्ट किया, पंद्रा मई को एक उसका साजित नाम के लड़के को गरिफतार किया, इसमें पनी साइबर के मदद से, उसके नंबर को ट्रेक करके साइबर की मदद से मुख्य आरोपी को गरिफतार किया, और इसमें तीन आरोपी अभी तक गरिफतार हो चुके हैं, ये अलवर राजस्थान के रहने वाले हैं, साजित, वाहिद और सोनू, पंद्रा तारीक को साजित को गरिफतार किया गया था, उननीस तारीक को वाहिद को और उसके बाद जैसे जैसे इन्वेस्टिकेशन चलती गई, उसी कर्म में तेज तारीक को सोनू उर्फ नीलू को गरिफतार किया गया, इसमें आरोपी जो साजित है, मुख्यारोपी, उसके पास तीन फर्जी फोजियों के आई कार्ड मिले हैं, केंटिन के कार्ड क्योंकि ये अपने आपको खोजी बताते थे ताकि कस्टमर को विश्वास हो जाए, दो आधार कार्ड, दो मुबाइल फोन और 35,000 रुपे, और वाहिद से 7,000 रुपे इसके इससे माय थे लेकिन इसने खर्च कर दी अब रामत में हो सके, और सोनू जो आरुपी है, 12,000 रुपे बरामत करने के लिए उसका पुलिस रिमांड लिया गया है, यह वी रिमांड के दोराने से यही सारी इन्वेस्टिकेशन करेंगे, कि कार्ण कार्ण उसमें और इन्वाल हैं, कहां ये कार्ड बनवाते थे, यह सारी चीज़ें इन्वेस्टिकेशन की दोरान आएंगे, इन्वान ने और बहुत सारी वार्दाते की हुई हैं, दिल्ली में, जजजर में, अंबाला में, रूप नगर रोपड में, रामपूर अंबाला में, जिरखपूर और बिवानी, और अमरेट सर में, और बिचपड़ी कोवाना में, खुल 11 वार्दात इन्होंने कुबूल की हैं, और पूस्ताच में और भी बता रहे हैं, आधी चीज़ें इनको ध्यान भी नहीं हैं कि कितनी वार्दात कर चुके हैं ये, तो 11 वार्दात अभी तक इन्होंने ये कुबूली हैं, तो जिन-जिन थानों की वार्दात हैं, उसको आजपास के जितने भी हमारे ESP लगते हैं, डिस्टिक्स लगते हैं, आचाए वह अरेना स्टेट के हैं, चाए अधर स्टेट के हैं, उनको इंटिमेट करेंगे और उसके बाद इनका लिगल प्रोसेस आगे चलता रहीगा।